नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 9 नवंबर। चलिए जानते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों को। 12 जिलों में हो सकती है Bihar police दरोगा भर्ती की मुख्य परीक्षा। Bihar अवर पुलिस सेवा आयोग की तरफ से 29 नवंबर को दरोगा मुख्य परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी, जिसमें पचास हजार से ज्यादा परीक्षार्थियों के शामिल होने की बात कही गई है। कोविड 19 को देखते हुए परीक्षा केंद्रों की संख्या बढ़ सकती है। यह परीक्षा 12 जिलों में होने की संभावना जताई गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, मुख्य परीक्षा में दो पेपर होंगे। पहला पेपर सामान्य हिंदी का और दूसरा पेपर सामान्य अध्ययन का होगा। सामान्य हिंदी की बात करें तो इस पेपर में सौ प्रश्न होंगे और आपको कम से कम तीस फीसदी अंक लाना अनिवार्य होगा। परीक्षा विशेषज्ञ डॉक्टर एम रहमान की माने तो दूसरे पेपर सामान्य अध्ययन इसी पेपर में प्राप्त अंक के आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। Bihar के पर्यटन स्थल में आज हम बात करेंगे khagaria के बावन Kothi तिरपन द्वार के बारे में। भूल भुलैया के नाम से जाना जाने वाला यह महल गोगरी अनुमंडल स्थित भतखंड गांव में गंगा किनारे राजा बैरम सिंह द्वारा 1633 ईसा पूर्व में बनाया गया था। इस ऐतिहासिक महल बावन Kothi तिरपन द्वार नाम से विख्यात है। ये महल मुगल कालीन है और इसकी वास्तुकला आज भी जीवंत है। इस महल के अंदर एक मंडप है जिसके चारों ओर ईंट मारने और अलग-अलग तरह की आवाजें आती हैं। इसके अंदर एक सुरंग भी है। उसी सुरंग द्वारा राजा और रानी पूजा करने के लिए मंदिर आते थे। इस महल में 27 तरह के ईंट का प्रयोग किया गया था। इस भूल भुलैया इसीलिए कहा जाता है क्योंकि अगर कोई अनजान इसमें घुस गया तो फिर जल्दी नहीं निकल पाता है। हालांकि यह ऐतिहासिक महल सरकार और जिला प्रशासन की उदासीनता के कारण आज तक पर्यटन विभाग के नक्शे पर नहीं आ सका है और इसकी स्थिति थोड़ी खराब हो चुकी है। Bihar में कोरोना के मिले 800 से ज्यादा मामले। Bihar में कोरोना प्रभावितों की संख्या में गिरावट देखने को मिली है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार Bihar में कुल मिलाकर 801 लोग पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख बाईस हजार छह सौ बारह पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित जिलों की संख्या की बात करें तो अररिया में इक्कीस, अरवल में तीन, Aurangabad में ग्यारह, Banka में ग्यारह, Begusarai में तेईस, Bhagalpur में दस, भोजपुर में छह, बक्सर में चार, दरभंगा में सैंतीस, पूर्वी चंपारण में दस, गया में चालीस, गोपालगंज में नौ, jamui में आठ, jehanabad में चौबीस, kaimur में तीन, katihar में एक, khagaria में तीन, lakhisarai में आठ, मधेपुरा में ग्यारह, मधुबनी में चौदह, मुंगेर में चार, Muzzaffarpur में छत्तीस, nalanda में इक्यावन, nawada में इक्कीस, Patna में तीन सौ छह, purnea में पंद्रह, rohtas में पांच, saharsa में इक्कीस, samastipur में पांच, saran में अठारह, shiekhpura में छह, sheohar में पांच, सीतामढ़ी में चार, सिवान में उन्नीस, supaul में सात, vaishali में नौ, पश्चिम चंपारण में तीन मामले सामने आए हैं। दिवाली और Chhath Puja में ट्रेनें हुई फुल। अलग अलग शहरों में रहने वाले लोग दिवाली और छठ पर्व में शामिल होने के लिए घर जरूर पहुंचने की कोशिश करते हैं। हालांकि इस बार लोगों का घर पहुंचना मुश्किल भरा हो सकता है क्योंकि दूसरे राज्यों से आने वाली ट्रेनों की सीटें फुल हो गई हैं, जिसके परिणाम स्वरूप Muzzaffarpur से आनंद विहार टर्मिनल जाने वाली सप्तक्रांति, saharsa से नई दिल्ली जाने वाली vaishali एक्सप्रेस, दरभंगा से नई दिल्ली जाने वाली Bihar संपर्क क्रांति एक्सप्रेस, जयनगर से नई दिल्ली जाने वाली स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस, जयनगर से अमृतसर जाने वाली शहीद एक्सप्रेस और डिब्रूगढ़ से गुवाहाटी जाने वाली अवध आसाम एक्सप्रेस में तीस नवंबर तक कोई जगह नहीं है।
बांका के एक किसान ने मत्स्य पालन से जोड़कर कई युवाओं को दिया रोजगार। बांका जिले के रजौन प्रखंड के युवा हाल के दिनों में तेजी से मत्स्य पालन की तरफ अपनी रुचि दिखा रहे हैं। पिछले तीन साल में यहां के सौ युवाओं ने तालाब खुदवाकर मछली पालन शुरू किया है, जो इसके पीछे बरौनी के बाबुल चौधरी का हाथ बताया जा रहा है। बाबुल युवाओं को न केवल मत्स्य पालन का प्रशिक्षण देने का काम करते हैं, बल्कि उन्हें रोजगार से जोड़ने के लिए भी हर संभव मदद भी कर रहे हैं। साथ ही वो खुद भी चार एकड़ जमीन पर तालाब खुदवाकर मछली पालन करने का काम कर रहे हैं। मछली पालन में वो पिछले आठ साल से जुड़े हुए हैं। वह इस बाबत बाबुल बताते हैं कि उन्होंने सबसे पहले मछली पालन का प्रशिक्षण साल 2013 में कोलकाता के बैरकपुर से लिया था, जिसके बाद फिर उन्होंने साल 2016 में आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में मछली पालन का प्रशिक्षण लिया। दोनों जगहों पर प्रशिक्षण लेने के बाद उन्होंने बड़े पैमाने पर तालाब बनवाकर मछली पालन शुरू किया। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे शिल्पा सिंह की। शिल्पा सिंह का जन्म Bihar के samastipur जिले में हुआ था। शिल्पा सिंह एक भारतीय गायिका, डांसर, मॉडल और ब्यूटी पेजेंट टाइटल होल्डर है। वो I am she Miss Universe India 2012 में उपविजेता रही है। उन्होंने लास वेगास में मिस यूनिवर्स 2012 प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व किया और साक्षात्कार की प्रारंभिक प्रतियोगिता में टॉप करने के बाद सेमीफाइनल में शामिल हुई थी। शिल्पा सिंह ने दो हज़ार उन्नीस में इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस से स्नातक किया था और वर्तमान में गूगल के साथ काम करती है। उन्होंने पहले बीटेक पूरी की थी मुंबई से कंप्यूटर साइंस में। अक्टूबर 2012 में सिंह ने I am she 2012 की मूल विजेता उर्वशी रौतेला का स्थान लिया था, जो प्रतिस्पर्धा के लिए बहुत कम उम्र की पाई गई थी। किसानों को लाभकारी मूल्य दिलाएगा नया सॉफ्टवेयर। मंडियों के अलावा खुले बाजार कॉरपोरेट सेक्टर में अपने उपज उत्पादन को बेचने की आजादी संबंधी नए कानून को लागू करने के बाद कृषि मंत्रालय ने नया सॉफ्टवेयर विकसित करने का ऐलान किया है। इस पर किसान देश भर के किसी भी शहर के भाव का पता लगा सकेंगे। इसके अलावा सरकार की तरफ से हर रोज सुबह आठ बजे उपज उत्पादन विभाग को किसानों के मोबाइल पर एसएमएस के जरिए भेजने की व्यवस्था की जाएगी। सरकार का दावा है कि ऑनलाइन व्यवस्था के जरिए किसानों को उपज उत्पाद का लाभकारी मूल्य मिल सकेगा। कृषि मंत्रालय के अधिकारी की माने तो कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य अधिनियम 2020 में किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए नए विकल्प मुहैया करवाए गए हैं। किसान अपनी मंडी के बाहर भंडार गृह, कोल्ड स्टोरेज अथवा अपने खेत से ही फसल बेच सकेंगे। इस नए सॉफ्टवेयर के विकसित हो जाने के बाद किसानों को काफी सहूलियत मिलेगी। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज है। 1270 में आज ही के दिन महान संत नामदेव का जन्म हुआ। 1877 में आज ही के दिन मोहम्मद इकबाल भारतीय स्वतंत्रता सेनानी का जन्म हुआ। 1960 में भारतीय महिला अभिनेत्री तन्वी आजमी का जन्म आज ही के दिन हुआ था। 2000 में उत्तर प्रदेश से अलग कर उत्तराखंड को एक नया राज्य बनाया गया। 2003 में आज ही के दिन पुष्पलता दास भारतीय स्वतंत्रता सेनानी ने दुनिया को अलविदा कह दिया था। 2011 में भारत के प्रसिद्ध वैज्ञानिक हरगोविंद खुराना ने दुनिया को अलविदा कह दिया था।
सोनिया ने नियुक्त किया Bihar का पर्यवेक्षक। Bihar विधानसभा चुनाव का तीसरा चरण भी समाप्त हो गया है। तीन चरणों में हुए इन चुनाव का परिणाम 10 नवंबर को आने वाला है। इसी बीच सभी पार्टियों के नेता परिणाम के इंतजार में हैं। हर पार्टी के नेता अपने अपने चुनावी गणित के लिहाज से सीटों का अनुमान लगा रहे हैं। साथ ही परिणाम आने के बाद के दाव पेच भी भिड़ा रहे हैं। इसी बीच कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने कांग्रेस महासचिव रणदीप सिंह सुरजेवाला और अविनाश पांडे को Bihar का पर्यवेक्षक नियुक्त कर दिया है। दरभंगा हवाई अड्डे से यात्री विमानों का हुआ परिचालन। लंबी प्रतीक्षा के बाद रविवार से दरभंगा हवाई अड्डे से दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु के लिए स्पाइस जेट के यात्री विमान का परिचालन शुरू हो गया है। पहले दिन बेंगलुरु से यात्रियों को लेकर पहला विमान सुबह साढ़े ग्यारह बजे हवाई अड्डे पर लैंड कर गया। वहीं दिल्ली के पहले विमान ने ग्यारह बजकर पचास मिनट पर उड़ान भरी। दरभंगा से दिल्ली जाने वाली पहली फ्लाइट में कुल एक सौ पचासी यात्रियों ने यात्रा की, जिसमें दरभंगा के सांसद गोपाल जी ठाकुर, नगर विधायक संजय सारावगी, हाईघाट के विधायक अमरनाथ गामे, विधान पार्षद अर्जुन साहनी और शहर के कई प्रमुख लोग शामिल थे। टर्मिनल से विमान तक यात्रियों को ले जाने के लिए स्पाइस जेट की बसें तैयार रहीं। वहीं उड़ान देखने के लिए सड़क पर लगातार लोगों की भीड़ भी देखने को मिली। महापर्व छठ के लिए Patna जिला प्रशासन ने जारी की गाइडलाइन। कोविड 19 संक्रमण काल में पूरे त्योहार की रंगत फीकी पड़ गई है। इसी बीच लोक आस्था के महापर्व छठ के लिए Patna प्रशासन की तरफ से आवश्यक नियम और शर्तों को लागू किया गया है, जिसके तहत छठ सेलिब्रेशन को लेकर Patna जिला प्रशासन ने संबंधित अधिकारियों के साथ बैठक की। इस दौरान महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचार विमर्श किया गया। निगम के माध्यम से हर मोहल्ले में गंगा जल पहुंचाया जाएगा। पानी के टैंकर को हर जगह भेजा जाएगा। गंगा जल दिवाली के बाद भेजना शुरू हो जाएगा। पानी पहुंचाने की व्यवस्था ई रिक्शा के माध्यम से प्रचार प्रसार किया जाएगा। जिनके घर पर छठ हो सकता है वो छत पर ही पूजा करेंगे। बुजुर्गों को घाट पर जाने के लिए रोका जाएगा। गंगा घाट पर गाड़ी नहीं आने दिया जाएगा। इस तरह का सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन नहीं करवाया जाएगा। मतगणना को लेकर बढ़ाई गई सुरक्षा चाक चौबंद। Bihar विधानसभा चुनाव की 10 नवंबर को होने वाली मतगणना के लिए निर्वाचन आयोग ने सीसीटीवी से निगरानी और कड़ी सुरक्षा व्यवस्था सहित व्यापक इंतजाम कर दिए हैं। वहीं मुख्य चुनाव अधिकारी एचआर श्रीनिवास ने बताया है कि स्ट्रांग रूम में ईवीएम कड़ी सुरक्षा में रखी गई है। 10 नवंबर को वोटों की गिनती के लिए राज्य भर में बनाए गए कुल पचपन मतगणना केंद्र पर त्रिस्तरीय सुरक्षा व्यवस्था की गई है। श्रीनिवास ने बताया कि ईवीएम तथा मतगणना केंद्र की सुरक्षा के लिए राज्य भर में केंद्रीय सशस्त्र बलों की कुल उन्नीस कंपनी तथा मतगणना के लिए विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए उनसठ कंपनी तैनात की गई है। सीएपीएफ की एक कंपनी में करीब सौ जवान होते हैं। उन्होंने बताया कि पचपन मतगणना केंद्रों के भीतर हिस्से में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों की तैनाती की गई है। छपरा जंक्शन के क्यूमुलेटिव रैंकिंग में सबसे आगे अंठानवे दशमलव नौ छह प्रतिशत तक समय से चलती है ट्रेनें। पूर्वोत्तर रेलवे के छपरा जंक्शन समेत पूरे एनई रेलवे ने क्यूमुलेटिव रैंकिंग में समय पालन में अंठानवे दशमलव नौ छह प्रतिशत की महत्वपूर्ण सफलता हासिल की है, जिसकी जानकारी रेलवे के जनसंपर्क अधिकारी अशोक कुमार ने दी है। उन्होंने बताया कि पूर्वोत्तर रेलवे प्रशासन द्वारा मूलभूत ढांचे में सुधार के साथ ही रेलवे परिचालन के लिए आवश्यक सुविधाएं प्राथमिकता के आधार पर उपलब्ध कराए जा रहे हैं, जिसके अपेक्षित परिणाम मिल रहे हैं। अशोक कुमार ने बताया कि स्टेशन पर नॉन इंटरलॉकिंग का कार्य भी इसी क्रम में किया जा रहा है। इसी के चलते गाड़ियों के समय पालन में अभूतपूर्व सुधार हुआ है। उन्होंने आगे बताया कि पैसेंजर ट्रेन के समय पालन में उत्कृष्टता के साथ ही मालगाड़ी की गति में भी निरंतर वृद्धि की जा रही है, जिसके परिणाम स्वरूप पूर्वोत्तर रेलवे ने माल लदान में तेजी से वृद्धि दर्ज की है। चुनाव जीतने वाले विधायक को Patna के आलिशान होटल में रहने की मिलेगी जगह। Bihar विधानसभा चुनाव के नतीजे 10 नवंबर को आने वाले हैं। Bihar चुनाव के परिणाम पर देश भर की नजर भी टिकी है। वहीं चुनाव जीतकर आने वाले विधायकों के लिए खास तैयारी की जा रही है। Bihar विधानसभा सचिवालय की तरफ से तमाम तैयारियां की जा रही है। दरअसल विधायक जो चुनाव जीतने कर आने वाले हैं उनके लिए होटल में खास व्यवस्था करने की तैयारी की गई है। वहीं Bihar में जो पुराने विधायक हैं उनके पास पहले से ही सरकारी आवास है, लेकिन पुरानी परंपरा के तहत विधानसभा सचिवालय की तरफ से पहली बार जीत कर आने वालों के लिए रहने की व्यवस्था हो रही है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार नवनिर्वाचित विधायकों को Patna के आलिशान होटल में ठहराया जाएगा, जिसके लिए जिलाधिकारी कुमार रवि को पत्र भेजा जा चुका है। Bihar के परिवहन विभाग को केंद्र सरकार करेगी पुरस्कृत। कोविड 19 के माहौल में लॉकडाउन के दौरान परिवहन के क्षेत्र में प्रवासी कामगारों के लिए उम्दा काम करने वाले Bihar के परिवहन विभाग को केंद्र सरकार ने पुरस्कृत करने का फैसला लिया है। Bihar में कोविड 19 के दौरान परिवहन सेवा के क्षेत्र में बेहतर प्रबंधन किए जाने के लिए परिवहन विभाग Bihar को innovation in urban transport during Covid 19 award के लिए आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय भारत सरकार द्वारा चयनित किया गया है। 9 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऑनलाइन आयोजित तेरहवें अर्बन मोबिलिटी इंडिया कॉन्फ्रेंस 2020 के दौरान यह अवार्ड परिवहन विभाग को दिया जाएगा। परिचालन परिवहन सचिव संजय अग्रवाल ने बताया कि आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय भारत सरकार द्वारा वार्षिक सम्मेलन का आयोजन प्रतिवर्ष किया जाता है। सम्मेलन में देश भर से विभिन्न राज्य भाग लेते हैं। इसी साल परिवहन विभाग को कोविड 19 के दौरान परिवहन के क्षेत्र में नवाचार पुरस्कार के लिए Bihar को चयनित किया गया है। तेजस्वी यादव के जन्मदिन को लेकर राजद ने समर्थकों और शुभचिंतकों को दी सलाह। Bihar में 10 नवंबर को विधानसभा चुनाव के परिणाम आने हैं। वहीं आज महागठबंधन के मुख्यमंत्री प्रत्याशी Tejashwi Yadav का जन्मदिन है। राजद ने अपने नेताओं से Tejashwi Yadav के जन्मदिन को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी है, जिसके तहत राजद की तरफ से जारी निर्देश में बताया गया है कि सभी शुभचिंतकों और समर्थकों से विनम्र अनुरोध है कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav के अपने जन्मदिन को सादगी से मनाने के निजी निर्णय का सम्मान करते हुए आप घर पर ही रहे और आवास आकर व्यक्तिगत रूप से बधाई देने से बचे। इतना ही नहीं, यह भी कहा गया है कि दस नवंबर को चुनाव परिणाम को लेकर भी सचेत रहे।
जीतन राम मांझी ने exit poll पर उठाए सवाल। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने exit poll पर सवाल उठाए हैं। मांझी ने कहा कि मतदान समाप्त होने के बाद कई एजेंसियों ने exit poll जारी किए हैं जो उनकी विश्वसनीयता पर ही सवाल उठाते हैं। मांझी ने साफ कहा कि exit poll को लेकर वह जो संदेह जता रहे हैं उसके आधार भी नहीं है। उन्होंने कहा कि जनता ने अपना फैसला ईवीएम में बंद कर दिया है। दस नवंबर को चुनाव के नतीजे आएंगे, तभी पता चल जाएगा कि exit poll कितने सत्य थे या पिछले चुनाव की तरह झूठ का पुलिंदा थे। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, चुनाव खत्म होने के बाद ही जारी किए गए exit poll में साफ तौर पर नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav की जीत दिखाई गई है। हालांकि जदयू ने इस बात से साफ इनकार कर दिया है। रणदीप सुरजेवाला ने डेढ़ सौ सीटों पर किया जीत का दावा। Bihar विधानसभा चुनाव में सभी तीन चरणों के मतदान संपन्न हो चुके हैं। वहीं कल परिणाम भी आ जाएंगे। इसी बीच महागठबंधन की सरकार बनने की संभावना जताई जा रही है। वहीं दूसरी तरफ कुछ संस्थान एनडीए सरकार की वापसी की बात भी कर रहे हैं। Bihar चुनाव के exit poll के नतीजे सामने आने के बाद कांग्रेस के सीनियर नेता रणदीप सुरजेवाला ने रविवार को Patna पहुंचकर कहा कि Bihar की जनता ने बदलाव के लिए वोट डाला है। एक थकी हारी भाजपा और जदयू की सरकार ने Bihar को बदहाली के कगार पर लाकर खड़ा कर दिया है। उम्मीद है जनता ने उसे बदलकर एक नई युवा, तेज तर्रार और नई ताकत वाली सरकार के लिए मत डाला है। मतगणना के बाद ही असली निर्णय होगा, क्योंकि जनता का निर्णय अभी ईवीएम मशीन में बंद है। वशिष्ठ नारायण सिंह ने exit poll के परिणाम तय नहीं करने की कही बात। Bihar विधानसभा का चुनाव खत्म हो चुका है। तीन चरणों के मतदान के परिणाम कल यानी कि 10 नवंबर को आने वाले हैं। हालांकि उससे पहले exit poll ने सबकी बेचैनी बढ़ा दी है, क्योंकि exit poll में महागठबंधन को जीतता हुआ दिखाया गया है, जिस पर अलग अलग जगह से प्रतिक्रिया आ रही है। वहीं जदयू के प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह ने भी अपनी प्रतिक्रिया जारी की है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि exit poll में जो भी नतीजे आए हैं वो गलत है। वशिष्ठ नारायण सिंह ने कहा है कि अभी परिणाम आने में समय है, हमारी बूथ कार्यकर्ताओं के साथ बातचीत हुई है, फीडबैक अच्छा मिल रहा है। उन्होंने कहा जिस तरह ग्राउंड लेवल के कार्यकर्ताओं के इन्फॉर्मेशन मिल रहे हैं उससे एनडीए की सरकार बनते नजर आ रही है। हमारे कार्यकर्ताओं ने खूब मेहनत की है, इसलिए एनडीए की जीत पक्की है। श्याम रजक ने exit poll से भी ज्यादा सीट पर महागठबंधन की जीत होने का किया दावा। Bihar विधानसभा चुनाव के अधिकतर exit poll में महागठबंधन की सरकार बनती दिखाई गई है, जिससे राजद के नेता काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। चुनाव से पहले जदयू से राजद में शामिल होने वाले श्याम रजक का दावा है कि exit poll से भी अधिक सीटें महागठबंधन को मिलेगी। उन्होंने कहा कि Tejashwi Yadav ने जो भी वादा किया है उसे पूरा किया जाएगा। exit poll पर कोई टीका टिप्पणी नहीं करेंगे, लेकिन exit poll से भी अधिक सीटें महागठबंधन को दस तारीख की काउंटिंग में मिलने वाली है। Tejashwi Yadav ने जो भी वादा किया है सभी को पूरा किया जाएगा। एक जनवरी 2021 से पुराने वाहनों के लिए भी जरूरी हुआ फास्टैग। केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय की तरफ से अधिसूचना जारी करके एक जनवरी 2021 से पुराने वाहनों के लिए भी फास्टैग को अनिवार्य कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार एक दिसंबर 2017 से पहले भेजे गए एमएन श्रेणी के चार पहिया वाहनों के लिए फास्टैग होना अनिवार्य किया गया है। इसके लिए केंद्रीय मोटर वाहन नियम उन्नीस में संशोधन किया गया है। मंत्रालय ने इसे लेकर बीते 6 नवंबर को अधिसूचना जारी की थी। इतना ही नहीं, थर्ड पार्टी बीमा के लिए भी फास्टैग जरूरी कर दिया गया है। साझा की गई जानकारी के अनुसार फॉर्म इक्यावन में संशोधन के जरिए यह भी अनिवार्य कर दिया गया है कि एक नई थर्ड पार्टी बीमा लेते समय वैध फास्टैग का होना अनिवार्य है। गौरी खान ने बेटे अब्राहम के साथ शेयर की फोटो। बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान की पत्नी गौरी खान इंस्टाग्राम पर अपने बेटे अब्राहम के साथ कुछ फोटोज को शेयर किया है। इस तस्वीरों में अब्राहम अपनी मां के साथ करण जौहर की किताब पढ़ते नजर आ रहे हैं। दोनों ही मुंबई स्थित अपने घर की बालकनी में बैठे हुए नजर आ रहे हैं। गौरी खान ने अब्राहम की दो फोटो शेयर की है। पहली फोटो में गौरी और अब्राहम है तो दूसरी फोटो में उस बुक की फोटो शेयर की गई है जो दोनों पढ़ रहे हैं। इस फोटो को शेयर करते हुए गौरी ने लिखा है, तुम बड़े हो गए हो, अब्राहम खुद ही बुक को पढ़ रहे हो। करण जौहर को बुक के लिए बधाई भी दी है। विराट कोहली के समर्थन में उतरे वीरेंद्र सहवाग। एलिमिनेटर मैच में सनराइजर हैदराबाद के खिलाफ मिली हार के साथ ही रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम का आईपीएल 2020 का सपना भी टूट गया। टीम के खराब प्रदर्शन के चलते विराट कोहली की कप्तानी को लेकर भी कई सवाल उठाए जाने शुरू हो गए थे, जिसके बाद पूर्व बल्लेबाज गौतम गंभीर ने कोहली से आरसीबी की कप्तानी वापस लेने की बात कही। इसी बीच सलामी बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग और विराट कोहली के बचाव में उतर आए हैं। मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि एक कप्तान के लिए एक बेहतर टीम होना बहुत जरूरी है, तो मेरा मानना है कि मैनेजमेंट को टीम को बेहतर करने के बारे में सोचना चाहिए, ना कि कप्तान को बदलने की कोशिश करनी चाहिए। टीम को कोशिश करनी चाहिए कि उन खिलाड़ियों को टीम में शामिल करें जिनका प्रदर्शन बेहतरीन है। अब कंप्यूटर में आसानी से सुरक्षित रख सकते हैं जरूरी दस्तावेज। जरूरी दस्तावेज जरूरी फाइलों को सुरक्षित रखने के लिए बहुत मशक्कत करनी पड़ती है, मगर अब कंप्यूटर में आसानी से आप इसे सुरक्षित रख सकते हैं। एप्पल के मैक ओएस और विंडोज ओएस दोनों में ऑपरेटिंग सिस्टम में डेटा को इनक्रिप्ट करने के टूल प्रीलोडेड है। यूजर अपने आम अकाउंट पर पासवर्ड की मदद से उसे लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। इसके अलावा भी यूजर अपना दूसरा पासवर्ड सेव कर सकते हैं। मैक ओएस की तुलना में विंडोज पर फाइलों को इनक्रिप्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है। कुछ कंप्यूटर खुद ब खुद फाइलों को इनक्रिप्ट करते हैं। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 8 नवंबर को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम इक्यावन हजार एक सौ नब्बे रुपए था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम बावन हजार एक सौ नब्बे रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो पैंसठ हजार चार सौ दस रुपए था। इसके अलावा राजधानी Patna में पेट्रोल की कीमत तिरासी दशमलव सात तीन रुपए प्रति लीटर थी। वहीं डीजल छिहत्तर दशमलव एक शून्य रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है जयप्रकाश कुमार, सुशील कुमार, बबलू कुमार, प्रिंस राज, नीतीश कुमार, उजाला चौधरी, सूरजकांत कुमार, सुनील कुमार, अमर बिहारी, अशोक कुमार, श्रवण सिंह, नंदकिशोर यादव, हरेश्वर गुप्ता, मृत्युंजय कुमार, रविंद्र कुमार, सुनील कुमार, अमित मंगल, अंजलि मेहता, सुबोध कुमार, रुपेश कुमार, उत्तम कुमार, संजीव यादव। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर।
आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार विधानसभा चुनाव के exit poll में दिखाए गए आंकड़े से आप कितने सहमत हैं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।